नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त स्वागत करता हूं आप सभी का। आज के वीडियो में मैं आपको बताने नहीं दिखाने जा रहा हूं jiofi 5 की disassembly. डिसअसेंबल करने के बाद मैं इसमें external antenna ट्राई करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि इसके नेटवर्क रिसेप्शन की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी कम है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि jiofi 5 मेरे पास करीब छः महीने से है और मुझे लगता है कि इसका छोटा सा रिव्यू तो मैं आपको दे ही सकता हूं। दरअसल हर प्रोडक्ट को अपग्रेड कर उसमें कोई ना कोई नया फीचर या नई तकनीक ऐड की जाती है, पर इस वर्जन में कुछ खास अपग्रेड देखने को नहीं मिला, बल्कि कुछ फीचर्स जैसे एसडी कार्ड सपोर्ट तो हटा दी गई है। हार्डवेयर भी खासतौर पे इसका कैबिनेट काफ़ी कमज़ोर है। और एक बात मैंने नोटिस की कि फुल डिस्चार्ज होने के बाद चार्जर से कनेक्ट करने पर सामने की तीनों एलईडी रेड ब्लिंक करती रहती है। मुझे नहीं पता कि ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरे साथ है या फिर और भी लोगों को इसका सामना करना पड़ा। बैटरी बैकअप तो पहले के वर्जन से कम ही है। तो चलिए आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है वो jiofi 5 जिसकी ऑटोप्सी हम लोग आज करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग इसका पावर ऑफ कर देंगे। पावर ऑफ करने के बाद हम लोग इसका बैक कवर हटा देते हैं। आप देख सकते हैं इसका back cover anti scratch material से बना हुआ है। तो उसके बाद दोस्तों हम इसकी बैटरी भी निकाल देते हैं। बैटरी निकालने के बाद आपको कंपनी की वारंटी की सील दिख जाएगी। और मुझे आपको ये बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि अगर आप ऐसा करते हैं, अपने jiofi को डिसअसेंबल करते हैं, तो कंपनी की तरफ से जो वारंटी आपको मिली हुई है वो खो जाएगी। आप ऐसा कर सकते हैं सिर्फ अपने रिस्क पे। राउटर के कैबिनेट पे चार स्क्रूज दिए गए हैं, जिसे हम लोग स्क्रू ड्राइवर से निकाल लेंगे। स्क्रूज निकालने के बाद राउटर की जो लाइनिंग है, आउटर लाइनिंग, उसे आप एजेक्टर या फिर अपने नाखूनों की मदद से हल्के दबाव बनाकर निकाल लीजिए।
और ये राउटर खुल गया। आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे दो एंटीना लगे हुए हैं और इसका सारा सर्किट बोर्ड सामने के पैनल पे लगा हुआ है। शायद आप लोगों को पता होगा कि इससे पहले के जो वर्जन्स हैं उनमें सारे राउटर में डुअल एंटीना आते थे, यानी कि वाईफाई के दो एंटीना होते थे और नेटवर्क के भी दो एंटीना होते थे। पर इस वाले वर्जन में वाईफाई का सिर्फ एक एंटीना दिया गया है और नेटवर्क का भी एक ही एंटीना दिया गया है। ये जो राइट साइड वाला एंटीना है वो वाईफाई का है और ये लेफ़्ट वाला एंटीना नेटवर्क का है। अब हम लोग इसके दोनों एंटीना को डिसलोकेट करेंगे। ऐसा करने के लिए ये जो होल्स दिए गए हैं इस पे आप ट्वीजर या फिर स्क्रू ड्राइवर का हल्का सा दबाव बनाकर एंटीना को निकाल सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। अब हम लोग इसके सर्किट बोर्ड को इसके फ्रंट पैनल से डिसलोकेट करेंगे। ऐसा करने के लिए आप ट्वीजर या फिर इजेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल सावधानी से करें, क्योंकि अगर कोई इंटरनल पार्ट ट्वीजर या फिर इजेक्टर से डैमेज होता है तो आपका पूरा jiofi five डेड हो सकता है। और आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि इसके इंटरनल इक्विपमेंट्स को बचाने के लिए शील्ड दिया गया है। वैसे तो मुझे शील्ड हटाकर कोई काम नहीं है, मैं तो सिर्फ इस पर एक external antenna का क्लिप लगाने वाला हूँ, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ये इसका शील्ड हटा देता हूँ। इसके शील्ड में अच्छी बात यह है कि ये बोर्ड पे सोल्डरिंग नहीं किया हुआ है, ये पेस्टेड नहीं है। इसे हटाकर आप दोबारा फिर से लगा भी सकते हैं।
और ये देखिए शील्ड हट गया और बोर्ड को दो कंपार्टमेंट में बांटा गया है। शायद ऊपर का पावर सेक्शन हो और नीचे का आर एफ सेक्शन हो, मुझे इतनी जानकारी नहीं है, लेकिन मेरे अंदाज से ये ऊपर का पावर सेक्शन ही होगा। अब चूंकि मुझे इसके बोर्ड पे कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, इसीलिए मैं इसकी शील्ड वापस लगा देता हूँ। तो दोस्तों ये है वो external antenna adapter जिसे मैं jiofi 5 में लगाने वाला हूँ। अगर आपको ये चाहिए तो नीचे मैं लिंक दे दे रहा हूँ। मैं इसे jiofi 5 में इंस्टॉल करके external antenna ट्राई करने वाला हूँ। उम्मीद है इससे नेटवर्क रिसेप्शन में कुछ प्रोग्रेस होगा। और दोस्तों ये है वो patch panel जिसे मैं सबसे पहले jiofi 5 में ट्राई करने वाला हूँ।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर छोड़ के जाइए। अगर इसके परफॉर्मेंस में कोई इम्प्रूवमेंट होता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तब तक अपना ध्यान रखिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।